आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, question में बोला है the diagonal of rhombus are 10 centimetre and 8 centimetre, ठीक है। बोला है एरिया ऑफ rhombus अगर हमारा वन टेंथ है किसका, एरिया ऑफ square के, तो बोला है find the cost of fencing the square of rate R S ten per metre, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन देखें तो एरिया ऑफ rhombus, ठीक है, तो rhombus अपन सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं। तो मान लो ये हमारा एक rhombus है, ठीक है, ये हमारा एक rhombus है, ओके। अब इसका यहाँ पे अपन देखें तो डायगोनल जो है वो हमारा कौन कौन होगा, तो एक डायगोनल हमारा ये होगा, ठीक है, और एक डायगोनल हमारा ये होगा, ठीक है, दो डायगोनल। तो एक डायगोनल जो है वो हमारा कितना है 10 सेंटीमीटर, दूसरा हमारा 8 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पे सबसे पहले एरिया ऑफ rhombus निकाल लें। सो एरिया ऑफ rhombus ये क्या होगा, तो half into D one into D two, जहाँ पे डी वन डी टू हमारे डायगोनल होते हैं, तो ये हाफ इंटू डी वन हमारा एट है और डी टू हमारा टेन है, ठीक है। सो यहाँ से क्या आ गया 40 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये बन गया, ठीक है। सो 40 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा एरिया ऑफ rhombus आ गया। अब जो एरिया ऑफ rhombus है वो वन टेंथ है किसका, एरिया ऑफ square के, ठीक है। तो अपन लिख सकते हैं यहाँ से कि एरिया ऑफ जो rhombus है, ठीक है, सो एरिया, ठीक है, तो rhombus ये हमारा क्या हो जाएगा। सो यहाँ पे दिया हुआ है कि one tenth of area of, so one tenth of area of square, ठीक है, सो एरिया ऑफ square, तो ये हमारा एरिया ऑफ rhombus हमें मालूम है वो हमारा 40 के इक्वल है, ठीक है। So this is equal to one by ten into, अगर एरिया ऑफ square अपन देखें तो मान लो एक साइड, एक square है, ठीक है, ऐसा अपन यहाँ पे एज्यूम करते हैं एक square, ठीक है, ये square है और इसका जो लेंथ है वो हमारा क्या गिवन है, सो इसका जो साइड का जो लेंथ होगा वो हमने मान लो ए यूनिट मान लिया है, ए यूनिट, ओके। सो यहाँ पे अपन एरिया ऑफ square क्या बोल सकते हैं, ए का square, तो ये आ गया 400 is equal to ए का square. अब 400 को अपन क्या लिख सकते हैं, 20 का होल square, that is a का square. So A is equal to क्या आ गया यहाँ से 20 सेंटीमीटर। इसको अगर मीटर में कन्वर्ट करें तो ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, 0.2 मीटर बोल सकते हैं। अब हमें गिवन है कि कॉस्ट जो फेंस कर रहे हैं अपन square को, उसका जो कॉस्ट है वो टेन रुपीज per metre है, ठीक है। सो टेन रुपीज per metre है, यानी कि एक मीटर में उसका कॉस्ट हमारा टेन रुपीज। तो हमें square को फेंस, फेंसिंग करना है, तो square का पेरीमीटर क्या होगा, तो यहाँ पे अगर अपन देखें इसका पेरीमीटर, ठीक है, सो इसका पेरीमीटर क्या बन जाएगा, तो फोर टाइम्स ए बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं सो फोर टाइम्स ए हमारा क्या है, सो ए हमारा जीरो पॉइंट टू मीटर आ रहा, ठीक है। सो जीरो पॉइंट टू मीटर आ रहा, तो यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, तो ये जीरो पॉइंट बेसिकली एट आ गया। सो जीरो पॉइंट एट मीटर में, यानी कि जीरो पॉइंट एट मीटर में हमारा प्राइस क्या आ जाएगा, सो टेन इंटू जीरो पॉइंट एट यानी कि एट रुपीज, यही हमारा आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।